नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Samsung Galaxy M42 5G vs IQ Z6 5G का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो M42 5G में 6.47 इंच जबकि IQ Z6 5G में 6.46 इंच की लेंथ मिलती है जो की सेम जैसी ही है Width की बात करें तो M42 5G में 2.99 इंच जबकि IQ Z65 G में 2.98 इंच की Width मिलती है जो की सेम जैसी ही है बात करें थिकनेस की तो M42 5G में 0.34 इंच जबकि IQ Z65 G में 0.32 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो M42 5G में 193 ग्राम्स जबकि IQ Z65 G में 185 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो M42 5G में Super AMO LED जबकि IQ Z65 G में IPS LCD की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही 20 रेशियो 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो M42 5G में 6.6 इंचर जबकि IQ Z65 G में 6.58 इंचर मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन M42 5G में 720 by 1600 और IQ Z65 G में 1080 by 2408 मिलता है स्क्रीन टू बोडी रेशियो M42 5G में 84.28 प्रतिशत जबकि IQ Z65 G में 84.09 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो M42 5G में 266 प्रतिश जबकि IQ Z65 G में 401 प्रतिश मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो M42 5G में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle Camera, Macro Camera और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है और IQ Z65 G की बात करें तो इसमें 3 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Macro Camera और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है आठ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और IQ Z6 5G की बात करें तो उसमें साथ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं अब बात करें फ्रंट कैमरा यानि की सेलफी कैमरा की तो M42 5G में single camera देखने को मिलता है, जिसमें की 4 different features मिलते हैं और IQ Z6 5G में भी single camera देखने को मिलता है, जिसमें 3 different features मिलते हैं अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU दोनों phone में same ही, Adreno 619 देखने को मिलता है चिपसेट की बात करें तो, M42 5G में Qualcomm Snapdragon 750G और IQ Z6 5G में Qualcomm Snapdragon 695 मिलता है बात करें RAM की तो, M42 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 6GB, 8GB की RAM मिलती है जबकि IQ Z6 5G में 3 variant देखने को मिलता है जिसमें 4GB, 6GB, 8GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो, M42 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 128GB, 128GB की storage मिलती है जबकि IQ Z6 5G में 3 variant देखने को मिलता है जिसमें 128GB, 128GB, 128GB storage मिल जाती है expandable memory दोनों phone में up to 1TB है operating system की बात करें तो, M42 5G में Android V11 जबकि IQ Z6 5G में Android V12 देखने को मिलती है बाटरी की बात करें तो, दोनों phone में 5000mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है colors की बात करें तो, दोनों phone में same ही दो colors option देखने को मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो, M42 5G में 2 variant देखने को मिलते है जो कि 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 21,950 रूपीज 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 25,998 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें IQ Z6 5G की तो, उसमें 3 variant देखने को मिलते है जो कि 4 GB RAM 128 GB storage के साथ 15,499 रूपीज 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 16,999 रूपीज 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 17,999 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं प्रांजन कॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो Samsung Galaxy M42 5G में 4 फायदे और 2 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें IQ Z6 5G की तो उसमें साथ फायदे और एक नुकसान देखने को मिलता है फायनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्पले में M42 5G आगे है में कामरा में IQ Z6 5G आगे है फ्रंट सेलफी कामरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मंस में M42 5G आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें गूगल पिक्सल 6 प्रो 5G है दूसरा वन प्लस 980 है तीसरा वीवो वी 23 प्रो 5G है और लास्ट कॉंपिटिटर फोन की बात करें तो उसमें Moto G71 5G है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत बूलना